बवाल का trailer breakdown review और जो कंफ्यूजन क्रिएट हुआ है वर्ल्ड वॉर का, उसे दूर करेंगे और कुछ इंटरेस्टिंग theories इस वीडियो में। सबसे पहले varun dhawan का कैरेक्टर जो लखनऊ से है और अपने बाइक पे सारे लोगों से मिलते हुए जा रहा है, वॉइस ओवर में बोला जाता है कि उसने झूठ के बीच बो बोकर अपनी इमेज कायम की है, यानी कि वो अपनी इमेज को लेकर बहुत ही ज़्यादा सचेत है और ओपनिंग शॉट्स में ही सब लोग उसे इतनी इज्जत और चीयर कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि सिर्फ इसके दिमाग में चल रहा है, नहीं तो इसने माहौल ही ऐसा क्रिएट किया होगा जो इसे इतनी इज्जत दे रहे हैं। और ऐसा लगता है कि वो एक टीचर है स्कूल में और वो हिस्ट्री पढ़ाते हैं, लेकिन असल में उनको हिस्ट्री के बारे में कुछ पता नहीं है, नहीं तो उसको वर्ल्ड वॉर के बारे में कुछ पता नहीं है। और वो स्टूडेंट आंसर देता है और ध्यान से देखना उस प्रिंसिपल को, वो थोड़ा कंफ्यूज्ड या सरप्राइज्ड लुक दे रहा है वरुण को। और अगर आप वो ब्लैक, ब्लैक बोर्ड पे, अ, पहले वाले एंगल से देखोगे तो वहाँ पर हिटलर के बारे में लिखा गया है और प-, और दू-, दूसरे एंगल से देखोगे तो उस ब्लैक बोर्ड पे इतिहास और उसके नीचे जर्मनी, रशिया, फ्रांस और दो कंट्रीज के नाम लिखे हुए हैं। और वरुण के एक्सप्रेशंस सेकंड में ही बदल रहे हैं। एक थ्योरी ये भी है कि उससे बाइपोलर डि-, डिसऑर्डर यानी बहुत ही ज़्यादा मूड स्विंग्स होना या स्प्लिट पर्सनालिटी भी हो सकती है। और फिर, अ, वो बोलता है कि निशा जैसी लड़की अगर उसे मिल जाए तो उसकी इमेज और भी ज़्यादा सेट हो जाएगी। यहाँ पर भी, अ, अ, वो अपने इमेज के बारे में ही सोच रहा है। वरुण के कैरेक्टर अपने इमेज को लेके कुछ ज़्यादा ही फोकस्ड है, जैसे हिटलर भी था अपने इमेज को लेके। और आगे हम वो सिमिलैरिटीज़ देख सकते हैं वरुण और हिट-, हिटलर में पर्सनैलिटी को लेकर। और जो, अ, ये स्ट-, स्टार्टिंग के सीन्स जब वो एक बार में मिलते हैं वो यूरोप के हैं, जहाँ पर वो डिस्कस कर रहे हैं, अ, उस उन, उन, उनके बीच क्या कॉमन है, लेकिन कुछ कॉमन नहीं है। और जानवी बोलती है कि कुछ कॉमन होना ज़रूरी है क्या। ये सीन्स उनके शादी के बाद के हैं जो वरुण उसको यूरोप ट्रिप पे लेके जाता हुआ है। और लेकिन, अ, ये सारी बातें तो शादी से पहले होती है ना मोस्टली, शायद से वो शादी से पहले ये डिस्कस ना किए हो तो थोड़ा ऑड तो लग रहा है। फिर नेक्स्ट सीन में उनकी शादी हो जाती है और वरुण का भाई बोलता है कि प्लान क्या है। वरुण बोलता है कि वर्ल्ड वॉर। इसका मतलब ये है कि वो उन जगहों पे जाना चाहता है जहाँ पर वर्ल्ड वॉर हुआ था, यानी यूरोप जाना चाहता है वो। शायद से वो स्कूल वाले हादसे के बाद वरुण को वर्ल्ड वॉर में इंटरेस्ट आ गया और वो कुछ ज़्यादा ही इसमें घुस गया है। और जो एक्सप्रेशंस देता है ना वो वर्ल्ड वॉर बोलते वक्त, समझ जाना कि वो पूरा फैसिनेट हो गया है वर्ल्ड वॉर को लेकर। और अपने पा-, पापा से बोलता है कि सोच, सो, सोच रहा हूँ निशा को भी यूरोप ट्रिप लेके जाऊँ घूमने के लिए, लेकिन असल में वरुण को ही जाना था यूरोप और वो शादी के बाद अक-, अ-, अकेले तो जा नहीं सकता, इसलिए वो उसको भी साथ लेकर जाता है। और पापा से करीब 8 से द-, 10 लाख लेके वो यूरोप चला गया है। फिर पेरिस में घूमने गए वो, आईफिल टावर के वहाँ, और वो सेम ड्रेस आप देख सकते हैं जो जो जानवी ने पहना है जब वो बार में थे। और यहाँ पर जानवी भाग रही है वरुण को देखकर और वरुण पीछा कर रहे किसी का तो भागते हुए, और वो इंसान भाग रहा है और वरुण उसको पकड़ने की कोशिश कर रहा है। शायद से वो चोर हो सकता है, नहीं तो उसने कुछ तो किया होगा। और जानवी टॉन्ट मारती है कि तुम कब, कभी भी किसी को thank you तो बोल नहीं सकते। और यहाँ पर वरुण की पर्सनालिटी पे एक और निशान आता है कि वो किसी को भी अपना आभार प्रकट नहीं करते। फिर एक डांस शॉट के बाद हम देखते हैं कि वरुण और वो गुजराती कैरेक्टर जो हम trailer के एंड में देख, देख देखते हैं वो एक बा, बाथरूम में है अपने बिना शर्ट के, और शायद से उनकी चेकिंग हो रही होगी एयरपोर्ट पे, नहीं नहीं तो और कुछ बात हो सकती है। और फिर वरुण और जानवी हिटलर के शहर में पहुंचते हैं और वर, वरुण बोलता है कि असली वर्ल्ड वॉर तो अब शुरू होगा। ये सेकेंड डायलॉग किसी और सीन का पार्ट लगता है। और फिर हमें वॉर के सीन्स और गैस चेंबर के सीन्स दिखाए जाते हैं। इस वाले शॉट में अगर आप देखोगे तो ये एक इंडियन घर और एक इंडियन रूम की फीलिंग दे रहा है। शायद से ये वरुण का ही घर हो, होगा, क्योंकि इस रूम के बाहर हम लेफ्ट साइड में डम्बेल्स चद्दर फोल्ड किया हुआ देख सकते हैं और आर्किटेक्चर भी इंडियन घर की तरह लग रहा है। लेकिन इस शायद से वर्ल्ड वॉर वाली जर्मनी का लोकेशन भी हो सकता है। और, और ऐसा लगता है कि वरुण ये सब इमेजिन कर रहे हैं, ये सिर्फ उनके दिमाग में है और वर्ल्ड वॉर की के लोग और सिचुएशंस उसको रियल लाइफ में नज़र आ रहे हैं। जानवी फिर बोलती है कि तुम कितने सेल्फिश इंसान हो, अपनी इमेज के अलावा कुछ नहीं देखते तुम। तो जानवी को पता चल जाता है उसकी असली पर्सनैलिटी के बारे में और वरुण बोलता है कि जो ज़िंदगी में हम चाहना चाहते थे वो हमें कभी नहीं मिला और लाइफ पार्टनर भी मिली ना तुम्हारी जैसी एक डिफेक्टेड पीस। तो यहाँ पर एक बड़ा ट्विस्ट आ गया है। ऐसा लगता है कि जानवी को कोई तो बीमारी हुई है जो कि जानवी को बहुत अफेक्ट कर रही है, नहीं तो कुछ तो हुआ है उसके पर्सनल लाइफ में, क्योंकि नेक्स्ट सीन में हम उसे रोते हुए और घबराते हुए देख सकते हैं और इसकी वजह से वरुण के इमेज पे असर होने वाला है। और फिर उसके बाद गैस चेंबर के सीन्स और वॉर के सीन्स दिखाई जाते हैं, जहां पर वरुण और जा, जान, जानवी दूर हो, हो रहे हैं। फिर उसके बाद विंडो बंद कर दिया जा, जा रहा है। इसका मतलब ये हो सकता है कि वरुण ने दूरी बनानी शुरू कर दी है जानवी से और वो और वो रिश्ता अभी ख़त्म होने की कगार पे है और वो उस गैस चेंबर की तरह पर उसे प्रेजेंट कर रहे हैं, यानी उसे एक सिंबल की तरह यूज़ कर रहे हैं, सिंबल की तरह प्रेजेंट कर, कर रहे हैं। और फिर वो दोनों अलग-अलग बेड्स पे सो रहे हैं और वरुण गुस्सा भी बहुत है।
और फिर जानवी बोलती है कि हम सब भी थोड़े बहुत हिटलर जैसे ही है ना, जो अपने पास है उससे खुश नहीं है, जो दूसरों के पास है वो चाहिए। ये जुनून कभी ख़त्म नहीं होगा। ये साफ साफ जाहिर होता है कि, आ, कि इसमें वर्ल्ड वॉर और हिटलर को एक पर्सनालिटी टाइप की तरह यूज़ किया गया है। जो उसकी आदतें थी और पर्सनैलिटी थी वो वरुण के कैरेक्टर में भी हम देख सकते हैं। और वरुण जो दूसरों के पास है वो उसे चाहिए रहता है। और इस डायलॉग के बीच हम देखते हैं कि वरुण ने अपनी शादी में कुछ तो ऐसा देख लिए लिया है जिससे कि वो बहुत ज़्यादा शॉक हो गया है। और बाद में क-, कार में शादी होने के बाद वरुण बहुत ही गुस्से में नज़र आ रहे हैं। फिर जानवी बोलती है कि वर्ल्ड वॉर तो ख़त्म हो गया। वरुण बोलता है कि ये अं-, अंदर की वॉर कब ख़त्म होगी कोई, कोई नहीं जानता। इस लाइन का डिकोड करने से पहले इस सीन में एक ऑफिसर ने वरुण के ऊपर गन पॉइंट की, की है और वो बोलता है स्टॉप। और वरुण के हाथ में कुछ तो है, शायद से कोई बुक या फोटो फ्रेम या नहीं, नहीं तो कोई ऐसी चीज़ है जि-, जि-, जिसके ऊपर कुछ तो लिखा हुआ है और वो शॉक्ड है उसे देखकर। फिर, अ, शा-, शायद से ये, अ, इमेजिन कर रहा है, नहीं तो टाइम ट्रेवल, टाइम ट्रैवल वाला सीन भी हो सकता है, नहीं तो वो प्रेजेंट टाइम में, अ, व-, वरुण वर्ल्ड वॉर को अप-, अपने आसपास हो-, होते हुए देख पा रहा है। फिर, अ, वो बीच के पास है और वरुण को कुछ तो रियलाइज हुआ है और ये पूरा एक ड्रीम वाली फीलिंग दे रहा है, लेकिन ऐसा भी हो, लेकिन ऐसा नहीं भी हो सकता। और नेक्स्ट सीन में वरुण ने कुछ तो देख लिया है और वो रो रहा है। मुझे लगता है कि ये शायद से एक वाइल्ड गेस है, लेकिन यहाँ पर हमें जानवी की डेड बॉडी, अ, होगी, नहीं तो वरुण ने वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर से, अ, किसी को तो देख लिया है या पास्ट से कोई तो कनेक्शन है। और फिर वो प्लेन वाले, अ, सीन में वो गुजराती फैमिली के साथ, अ, वाले जोक में तुम अगर ध्यान से नोटिस करोगे तो वहाँ पर हमको janhvi kapoor नहीं, अ, दिखाई गई। ऐसा लगता है कि जानवी उस प्लेन में है ही नहीं, क्योंकि अगर वो वहाँ पर होती तो वरुण को रुकती वो खाखरा खाने से, नहीं तो, अ, ये एक सिर्फ एक एडिटिंग ट्रिक है। अ, अ, ये, अ, और ये फिल्म, अ, और ये हमें फिल्म देखकर ही पता चलेगा। वरुण ने, अ, रि-, रियलिटी से डिस्टॉर्टेड हो, हो गया है और अपने आप को वो रीएसोसिएट कर रहा है एक डिफरेंट रियलिटी से, दोनों को सेपरेट कर, करके प्रेजेंट टाइम से, और वो टाइम से एसोसिएट कर रहा है जो वो चूज कर रहा है एक्सपीरियंस करना।
वरुण शायद से इमेजिन कर रहा है खुद को एज हिटलर, क्योंकि वो इगोइस्टिक सेल्फिश लाइक हिटलर और वो अपने लाइफ और जो चीज़ें हो रही है उसके साथ वो उसको कनेक्ट कर रहा है वर्ल्ड वॉर के सिनेरियो से, यानी अपने अंदर के वॉर से जो वो लड़ रहा है। नहीं तो ये सिर्फ वर्ल्ड वॉर का बैकड्रॉप यूज़ कर रहे हैं फिल्म में, जो लव स्टोरी वाली बैटल है उसको एक सिंबल की तरह यूज़ करने के लिए। पॉसिबिलिटीज़ तो बहुत सारे हैं। trailer तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि उन्होंने कुछ रिवील नहीं किया, ये एक mystery और इंटरेस्ट बनाए रखता है कि इस फिल्म में क्या होने वाला है। और वरुण एंड जानवी अच्छे से सूट कर रहे हैं इस स्टोरी के लिए। कॉमेडी, इमोशनल और ड्रामा वाले सीन्स बहुत ही अच्छे से बैलेंस होते हुए दिख रहे हैं और ये दोनों एक्टर्स इंटेंस मोमेंट्स में बहुत ही अच्छी एक्टिंग करते हैं। और मैं एक्साइटेड हूँ इस फिल्म को लेकर क्योंकि इस क्योंकि डायरेक्टर नितेश तिवारी के पिछले दो फिल्में बहुत ही अच्छे थे और मैं खुश हूँ कि वरुण और जानवी अच्छे डायरेक्टर्स के साथ काम कर रहे हैं। फिल्म के गाने तो जो हमने सु, सु, सुने हैं वो बहुत ही मस्त है और आ, मुझे ओवरऑल ट्रे, trailer अच्छा कट किया गया है। जैसे ये फिल्म है, ये trailer उसके लिए बहुत ही अच्छा है। मुझे ये trailer बहुत ही अच्छा लगा है। तो आपको क्या कहना है इस फिल्म का mystery क्या होगा, हमें कमेंट्स में लिख के बताइए। और इस वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ पे आप दूसरे वीडियोस भी देख सकते हैं। So thank you for watching.